नमस्कार दोस्तों, आप सभी को एक नए वीडियो में स्वागत है। इस वीडियो में आपको दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म का हल करना बताऊंगा। अगर आपको यह वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो के लाइक और नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। देखिए, यह वीडियो class 10th का स्टूडेंट के लिए है और class 10th के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए क्वेश्चन है, हल करें टू एक्स प्लस वाई बराबर दस और थ्री एक्स माइनस वाई बराबर पाँच। और इस वीडियो में आपको विलोपन विधि से हल करके बताऊंगा। समझ गए? आपको पता होगा कि दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म का बहुत सारे विधि से हल होते हैं। इस वीडियो में मैं आपको विलोपन विधि से समीकरण युग्म को हल करना बताऊंगा। काफ़ी आसान है। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो पसंद आएगा वीडियो के लाइक और नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो देखिए, समीकरण टू एक्स प्लस वाई है बराबर दस है, समझ गए। इसको समीकरण एक मान लेते हैं। क्या मान लेते हैं? एक। उसके बाद है थ्री एक्स माइनस वाई बराबर पाँच, यानी इसको समीकरण क्या मान लेंगे? दो मान लेंगे, समझ गए। अब देखिए, विलोपन विधि से हल करने के लिए किसी भी एक को विलुप्त यानी हटाना पड़ता है, समझ गए। उसके लिए आपको क्या करना होगा? उसके लिए आपको सबसे पहले किसी भी एक चर को बराबर करना होता है। जैसे मान लीजिए यह एक्स है, एक्स है, यह वाई है, वाई है, तो इसमें से किसी एक को बराबर करना होता है, समझ गए। और बराबर करने के लिए क्या करते हैं? गुना करते हैं। उसके बाद जब असमान चिन्ह रहे तो क्या करना पड़ता है? जोड़, और जब समान रहे तो घटाव करना पड़ता है। कैसे, हम आपको बता देते हैं। जैसे मान लीजिए यहाँ असमान है तो असमान रहे तो क्या करना होता है? जोड़, और समान रहे तो क्या करना होता है? घटाव। जैसे अगर मान लीजिए इसमें हम गुना करेंगे तीन से तो तीन दूना छः, और इसमें गुना करेंगे दो से तीन दूना छः, यह दोनों बराबर हो जाएगा। लेकिन ये भी प्लस है, ये भी प्लस है, तो प्लस प्लस तो नहीं कटेगा, जुट जाएगा ना। तो इसको क्या करेंगे? माइनस करेंगे, तब जाके घट जाएगा यानी कट जाएगा। लेकिन यहाँ देखिए प्लस और माइनस है, तो यहाँ प्लस माइनस अगर इसको हम बराबर करते हैं तो क्या करेंगे? जोड़ेंगे तो ये कट जाएगा। तो देखिए यहाँ तो y बराबर है, समझ गए, ये भी y है, ये भी y है, बस प्लस और माइनस है, तो प्लस और माइनस है यानी असमान चिन्ह है, तो जोड़ेंगे तो बिल्कुल यह कट जाएगा, समझ गए। यहाँ हमें चर को बराबर करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि चर पहले से ही बराबर है। अगर नहीं रहता तो पहले क्या करते? गुना करते, समझ गए। जैसे मान लीजिए इसको बराबर करना होता, अगर यह दोनों बराबर नहीं रहता, अगर आपको मन रहता इसको बराबर करने के लिए, समझ गए, तो इसको बराबर करने के लिए क्या करिएगा, समीकरण एक में मान लीजिए तीन से गुना करना होता, हाँ पूरे में कीजिएगा, तीन से गुना करिएगा तो तीन दूना छः एक्स, तीन में वाई से करते, जो भी पूरे में गुना करना पड़ता, समझ गए। उसके बाद इसमें इसको ना बराबर करना है तो दो से गुना करते तो दोनों छः छः हो जाता है, इधर कुछ भी उससे मतलब नहीं है, समझ गए, क्योंकि आपको किसी एक ही चर को ना काटना है, समझ गए। तो पूरे में गुना कीजिएगा, ये ना कि अगर हम दो से गुना करके बराबर करते हैं तो सिर्फ इसी में कर देंगे, नहीं, इस पूरे में कीजिएगा, समझ गए। अगर तीन से कर रहे तो इस पूरे में कीजिएगा, ओके। लेकिन यहाँ तो देखिए बराबर है ही, तो हम सिर्फ क्या करेंगे, जोड़ या घटाव करेंगे। और जोड़ घटाव क्या करेंगे, जब समान रहे चिन्ह तो घटाव करेंगे और जब असमान रहे तो जोड़ करेंगे। तो देखिए यहाँ तो चिन्ह असमान है तो सिर्फ क्या करेंगे, जोड़ करेंगे। समझ गए? तो समझ में आया होगा कि क्या करना होता है। सबसे पहले आपको किसी भी एक चर को बराबर करना होता है, बराबर करने के लिए गुना करना होता है और गुना करने के बाद जोड़ना या घटाना पड़ता है। समान चिन्ह रहे तो क्या करना पड़ता है, जोड़, और जब समान चिन्ह रहे तो उसे घटाना पड़ता है। यानी, यानी जब दोनों प्लस या दोनों माइनस रहे तो घटाव करेंगे, अगर एगो प्लस एगो माइनस है तो जोड़ करेंगे। तो यहाँ तो इसको हम बराबर कर रहे हैं ना, तो एगो प्लस एगो माइनस है तो क्या करेंगे, जोड़ेंगे। तो लिखिए समीकरण एक जोड़ दो से, यानी इसका मतलब हुआ ये हुआ कि समीकरण एक और दो को क्या करेंगे, जोड़ेंगे। तो चलिए जोड़ते हैं। तो टू एक्स प्लस वाई बराबर कितना है, दस है, और थ्री एक्स माइनस वाई बराबर कितना है, पाँच है। जोड़ेंगे तो देखिए यह प्लस और ये माइनस है, कट जाएगा। हमें यही काम करना है कि किसी एक को विलुप्त करना है तो इसके लिए जोड़े हैं तब करता, अगर घटाव करते ये दोनों क्या हो जाता है, जुड़ जाता है, क्योंकि माइनस के प्लस हो जाता है तो ये प्लस प्लस जुड़ जाता। अगर जोड़ करे है तो क्या की हुआ है, घट गया है। समझ गए? तो आपको देखना है कि कैसे यह बराबर होगा। सबसे पहले तो गुना करना है, उसके बाद जोड़ घटाव करना है। तो यहाँ कट जाएगा यानी विलुप्त हो गया, ये प्लस ये भी प्लस है तो जोड़ देंगे, तीन दो कितना हो जाएगा, पाँच एक्स और बराबर दस और पाँच कितना हो जाएगा, पंद्रह। ठीक है, अब x के मान निकालना है तो पंद्रह, और देखिए x का गुणांक है तो इधर आएगा तो भाग हो जाएगा, यानी x का गुणांक है पाँच, यानी पाँच गुने x है तो पाँच से इधर पंद्रह में क्या कर देंगे, भाग दे देंगे। समझ गए? अगर भाग देंगे तो इसीलिए x का मान कितना हो जाएगा आपको, पाँच तिहाई पंद्रह यानी तीन हो जाएगा। समझ गए? अब देखिए एक चर का मान निकल गया ना, तो आप वही दोनों समीकरण में से किसी भी एक में आप x के मान तीन रखिए, अपने अगला चर का मान निकल जाएगा। समझ गए? ये बात आप समझिए क्या करना है। किसी भी एक समीकरण में आपको मन होगा एक या दो, किसी एक में रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, आंसर समान ही आएगा। तो चलिए हम एक में रखते हैं। समीकरण एक में x बराबर तीन रखने पर, समीकरण एक में x बराबर कितना रखने पर, तीन रखने पर, तो समीकरण एक कितना है, टू एक्स प्लस वाई बराबर दस है, तो x के मान तीन रखना है तो दो गुने क्या, दो गुने एक्स है यानी दो गुने तीन हो जाएगा, प्लस वाई बराबर दस। ये समझिए दो गुने एक्स है तो एक्स के मान कितना रखना था, तीन रखना था। अब गुना कर दीजिए, तीन दूना कितना हो जाएगा, छः प्लस वाई। समझ गए?
अब देखिए चर वाला को एक साथ कर लेंगे और अचर वाला को एक साथ, तो y इधर रहने देते हैं और दस इधर प्लस है तो इधर आएगा तो माइनस छः हो जाएगा। समझ गए, समझ गए। अब देखिए इसीलिए y का मान कितना हो जाएगा, y का मान हो जाएगा दस में से छः घटाएंगे कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा। तो यही समीकरण का हल हुआ तीन और चार, समझ गए, लिख सकते हैं। तो लिख लेंगे अतः x बराबर तीन और y बराबर चार है। आप इसी तरीके से बना सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि यह वीडियो आपको जरूर समझ में आया होगा, और वीडियो समझ में आया तो वीडियो के लाइक और नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।